Virat Kohli, जिनका एक समय पर कहर हुआ करता था, किंग कोहली और रन मशीन जैसे खिताब उन्हें मिला करते थे, और मरे हुए मैच में भी अगर कोहली टिके हुए होते थे तो फैंस मान के चलते थे कि भाई कोहली है तो मुमकिन है। मतलब कुल मिला के कोहली भैया 2019 तक कुछ ऐसे थे।
मेरा नाम है बुल्ला, रखता हूं खुला।
खुला रखते थे या नहीं ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन रख रख के चौके और छक्के जरूर मारते थे हर मैच में, स्पेशली पाकिस्तान के खिलाफ। तो क्या हुआ, कुछ समय से फॉर्म खराब चल रही है तो एग्रेशन अभी भी मजबूत है। और अगर तुम पूछना चाहते हो अभी भी कि कोहली ने किया ही क्या है तो
जा पूछ क्या।
Hello and welcome to Uncut, मैं हूं Prashant Kapoor और आज मेरे साथ देखिए क्यों Virat Kohli है Pakistan के लिए सबसे बड़ा खतरा। तो कोहली, जिन्हें हम प्यार से चेज मास्टर भी बुलाते हैं, उन्हें Pakistan के खिलाफ रन मारना बहुत ही पसंद है भाई, बहुत ही ज्यादा। पिछली बार जब इंडिया Pakistan का मैच हुआ था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में,
अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज?
अरे हाँ हाँ इंडिया हार गई थी, पर आपको याद है कि इंडिया के लिए हाईएस्ट स्कोरर कौन था?
कौन था?
अरे अपने out of form Virat Kohli ने मारे थे 57 रन्स और उसी के बदौलत इंडिया 151 रन बना पाई थी। और कहीं वो थोड़ी देर और क्रीज पर टिक जाते तो बेटे मौका निकल जाता Pakistan के हाथ से।
Wow, very dangerous!
अरे वेरी से भी ज्यादा डेंजरस। कोहली Pakistan के खिलाफ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में इंडिया के लीडिंग रन स्कोरर हैं। अभी तक कोहली ने सात टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं Pakistan के खिलाफ, जिसमें उन्होंने 311 रन मारे हैं विद एन एवरेज ऑफ 77.75। इन सात में से तीन मुकाबले तो ऐसे थे जिसमें Pakistan कोहली को आउट ही नहीं कर पाया और तीन मैचेस में कोहली ने अर्धशतक यानी हाफ सेंचुरी भी जड़ी है।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
अगर Asia Cup की ही बात करें तो कोहली ने Pakistan के अगेंस्ट तीन Asia Cup के 50 ओवर फॉर्मेट के मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 206 रन मारे हैं 68.66 की एवरेज से। और तो और उनका हाईएस्ट स्कोर इन ओडीआईज 183, वो भी आया था Pakistan के खिलाफ 2012 के Asia Cup में ही। इसके अलावा उन्होंने 2016 में हुए टी ट्वेंटी फॉर्मेट के Asia Cup में भी मैच विनिंग उनचास रन की पारी खेली थी अगेंस्ट Pakistan. तो भाई मुझे तो लग रहा है कि Virat Kohli बस फॉर्म में ना होने की एक्टिंग कर रहे हैं।
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है।
Jokes apart, out of form Virat Kohli ने अपनी आखिरी सेंचुरी जो नवंबर 2019 में आई थी, उसके बाद 68 इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं जिसमें उन्होंने पच्चीस रन बनाए हैं, जो खराब नहीं है, लेकिन उन्होंने जो बार सेट कर दिया था ना उससे काफी कम है। पर हम तो अभी भी यही बोलेंगे कि कोहली है तो मुमकिन है। और सबसे बड़ी बात, इंडिया वर्सेस Pakistan का मैच उनका सौवां टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला होगा, तो मैं तो आस लगा के बैठा हूं कि कोहली अपने सौवें टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में अपना टी ट्वेंटी का पहला सौ बनाएंगे ही बनाएंगे। आपको क्या लगता है, बनाएंगे?
चलिए कमेंट सेक्शन में हमें बताइए और Uncut को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।